15 से बीस हज़ार रुपये तक के बजट में अगर आप अपने लिए एक टीवी खरीदना चाहते हैं तो ऐसे में 40 इंच की टीवी को आपको अपने लिए कंसिडर करना चाहिए। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा top three best 40 inch TV in India 2024 के बारे में। तो दोस्तों देर किस बात की, चलिए अब हम इन टीवीज़ के बारे में जानना शुरू करते हैं। बेस्ट थ्री 40 इंच टीवीज़ में हमने आई फॉलकॉन, एसर और एम आई की टीवी को कंसिडर किया है और इन तीनों ही टीवी में आपको बिजल लेस डिज़ाइन डिस्प्ले मिलता है, यानी कि टीवी के बिजल आपको काफ़ी छोटी और नैरो मिलेगी, जिससे कि टीवी का लुक्स आपको काफ़ी प्रीमियम मिल जाता है। वहीं रिजोल्यूशन इन तीनों ही टीवी में आपको फुल एचडी मिलता है, रिफ्रेश रेट आपको 60 हर्ट्ज़ का मिल जाता है। और दोस्तों अच्छी बात यह है कि अगर आप इन तीनों ही टीवी को 178 डिग्री वाइड व्यू एंगल से भी अगर वॉच करेंगे तो दोस्तों आपको एक अच्छी पिक्चर क्वालिटी यानी कि वीडियो क्वालिटी का एक्सपीरियंस होगा। इन तीनों ही टीवी के रिमोट कंट्रोल में आपको वॉइस कमांड का फीचर मिलता है, यानी कि वॉइस कमांड देकर आप टीवी को ऑपरेट कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों जितनी भी रेगुलर ओटीटी ऐप्स हैं उनकी हॉट कीज़ भी आपको मिल जाती है। बेस्ट थ्री 40 इंच टीवीज़ में नंबर थ्री पर है आई फॉलकॉन की ओर से आने वाली ये 40 इंच की एलईडी स्मार्ट टीवी। इस टीवी में दोस्तों आपको एंड्रॉयड टीवी ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है। वहीं connectivity पोर्ट में आपको दो एचडीएमआई पोर्ट मिलेंगे, साथ ही आपको एक यूएसबी पोर्ट मिलेगा जो कि इस टीवी की कमी है। कम से कम दोस्तों इस सेगमेंट की टीवी में दो यूएसबी पोर्ट तो होना ही चाहिए, लेकिन आपको यहाँ पर केवल एक ही मिलता है। वहीं दोस्तों ब्लूटूथ गेमिंग कंसोल और डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट भी यहाँ पर मिल जाएगा। वहीं रैम आपको वन जीबी की मिलेगी, साथ ही आपको एट जीबी की यहाँ पर इंटरनल स्टोरेज मिलती है। दोस्तों अगर ये और थोड़ी सी बेहतर होती, यानी कि रैम लगभग लगभग वन पॉइंट फाइव जीबी या रोम जो है वो सोलह जीबी के आसपास होती, तो दोस्तों ये टीवी और कंप्लीट पैकेज होती। वहीं दोस्तों साउंड ऑडियो क्वालिटी की बात करें तो इस टीवी में आपको 24 वॉट आउटपुट स्पीकर मिलता है जो कि डॉल्बी ऑडियो को सपोर्ट करता है, जिससे कि आपको एक अच्छी साउंड क्वालिटी का एक्सपीरियंस होता है। इस टीवी में आपको ए प्लस ग्रेड पैनल और ए आई पिक्चर इंजन 2.0 मिलता है, साथ ही आपको H D R ten content का सपोर्ट भी मिल जाता है। अगर आप हाई डायनामिक रेंज के कंटेंट एंजॉय करते हैं ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर, तो ऐसे में दोस्तों आपको एक अच्छी वीडियो क्वालिटी का एक्सपीरियंस इस टीवी में ज़रूर होगा। दोस्तों आई फॉलकॉन टी सी एल का एक एसोसिएट ब्रांड है, तो दोस्तों इस टीवी पर आपको एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिलेगी। दोस्तों सेम मॉडल यानी कि सेम फीचर के साथ आपको टी सी एल में भी ये टीवी देखने को मिल जाती है। वहीं दोस्तों टी सी एल इस टीवी पर आपको जो है वो दो साल की वारंटी प्रोवाइड करता है। अगर आप आई फॉलकॉन की इस टीवी को खरीदते हैं तो फिलहाल इसकी करंट प्राइस है तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। लेकिन दोस्तों अगर आप टी सी एल के मॉडल को अगर खरीदेंगे तो उसकी फिलहाल करंट प्राइस है सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। दोनों ही टीवी की बेस्ट बाइंग लिंक दी है दोस्तों हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से उन्हें जरूर चेकआउट करें।
Best three forty inch TVs में नंबर टू पर है एम आई की ओर से आने वाली ये 40 इंच की एलईडी पैनल टीवी। इस टीवी में आपको गूगल टीवी ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेगा, जो कि गूगल का अपना एक लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है। ये ऑपरेटिंग सिस्टम क्रोम ओएस पर रन होता है और इसे एक्सेस करना यानी कि यूज़ करना काफ़ी स्मूथ और ईजी है। वहीं इस टीवी में आपको दो एचडीएमआई और दो यूएसबी पोर्ट मिलेंगे, साथ ही आपको ब्लूटूथ, गेमिंग कंसोल और ट्वेल्व बैंड वाईफाई का सपोर्ट मिल जाता है। वहीं इस टीवी में आपको one point five G B RAM मिल रही है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। लेकिन दोस्तों इंटरनल स्टोरेज आपको यहाँ पर केवल एट जी बी की ही देखने को मिलेगी। अगर इसकी जगह सोलह जी बी या फिर इससे थोड़ी सी ज़्यादा होती तो दोस्तों ये टीवी ऐसे में आपके लिए और अच्छी बेटर चॉइस होती। वहीं दोस्तों साउंड ऑडियो क्वालिटी में आपको 20 वॉट आउटपुट स्पीकर मिलता है, जो कि Dolby audio, D T S H D और D T S virtual X को सपोर्ट करते हैं, जिसके कारण दोस्तों आपको एक अच्छी साउंड क्वालिटी इस टीवी में मिल जाती है। लेकिन दोस्तों जो स्पीकर मिल रहा है अगर वो 24 वॉट या फिर इससे ज़्यादा वॉट के होते तो और बेटर साउंड क्वालिटी आपको इस टीवी में देखने को मिलती है। वहीं इस टीवी में दोस्तों आपको विद पिक्चर इंजन मिल जाता है, साथ ही आपको पैच वॉल मिलती है जिसमें आपको जो भी कंटेंट वगैरह दिखते हैं उनके I M D B ratings भी देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ दोस्तों आपको H D R ten content का सपोर्ट भी मिल जाता है, जिसकी वजह से दोस्तों आप हाई डायनामिक रेंज के कंटेंट को आसानी से एंजॉय कर सकते हैं। इस टीवी पर दोस्तों एम आई की ओर से आपको एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिलती है, साथ ही दोस्तों आपको एडिशनल एक साल की वारंटी पैनल पर और मिल जाती है। अगर आप इस टीवी को अपने लिए खरीदना चाहते हैं तो फिलहाल इसी करंट प्राइस है दोस्तों उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जिसकी बेस्ट बाइंग लिंक दी है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Best three forty inch TVs में नंबर वन पर है Acer advance I series LED panel TV. इस टीवी में भी आपको गूगल टीवी ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेगा। वहीं connectivity पोर्ट में आपको दो एचडीएमआई और दो यूएसबी पोर्ट मिलता है। वहीं आपको ब्लूटूथ, गेमिंग कंसोल और डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट मिल जाता है। अच्छी बात यह है कि one point five G B RAM के साथ साथ आपको सोलह जी बी इंटरनल स्टोरेज मिलती है और साउंड ऑडियो क्वालिटी में दोस्तों आपको 30 वॉट आउटपुट स्पीकर मिलता है, जो कि डॉल्बी ऑडियो को सपोर्ट करता है, जिससे कि दोस्तों आपको क्रिस्टल क्लियर साउंड क्वालिटी का एक्सपीरियंस होता है। साथ ही दोस्तों आपको फाइव साउंड मोड्स भी यहाँ पर मिल जाता है। इस टीवी में दोस्तों आपको एच डी आर टेन कॉन्टेंट का सपोर्ट मिलता है और दोस्तों जो पैनल आपको मिल रहा है वो 16.7 मिलियन कलर को सपोर्ट करता है, जिससे कि दोस्तों वीडियो क्वालिटी का एक्सपीरियंस आपका काफ़ी कमाल का रहता है। वहीं दोस्तों वारंटी आपको एसर की ओर से एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर मिल जाती है। दोस्तों जो कि थोड़ी सी कमी मुझे लगी, अगर इस टीवी पर एसर की ओर से एक की जगह दो साल की वारंटी होती तो दोस्तों ये एक कंप्लीट पैकेज होता। फिर भी दोस्तों अगर इस चीज़ को हम छोड़ दें तो बाकी आपको कोई कमी इस टीवी में नहीं देखने को मिलेगी। और फिलहाल दोस्तों ये टीवी कॉस्ट करती है सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जिसकी बेस्ट बाइंग लिंक दी है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
तो दोस्तों ये रही complete information top three best 40 inch TV in India 2024 के बारे में, जहां पर हमने वन बाय वन इन तीनों ही टीवी के एक एक फीचर्स एंड टेक्नोलॉजीज के बारे में इंफॉर्मेशन दिया है। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स मेम्बर के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए, मैं आपके सवालों का रिप्लाई आपको ज़रूर करूँगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी फैमिली का ध्यान रखें और बहुत बहुत खुश रहें।